लोग सभा के स्पीकर आदर्डिय श्री ओम बिरला जी राज सभा के उपसभापती श्री हरिवांच जी मानिय सांसदगर्ण सभी वरिष्ट जन प्रतिनिदी विशिष्ट अतिधी अन्य सभी महानुभाव और मेरे प्यारे देश वास्यों हर देश की विकास यात्रा में कुछ पल ऐसे आते हैं जो हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं कुछ तारीखें समय के ललाट पर इतिहास का अमीट हस्ताक्षर बन जाती हैं आज 28 मैं 2023 का ये दीन ऐसा ही शुब अवसर है देश आजहादी के 75 बर्ष होने पर अमरित महोत्सों बना रहा है इस अमरित महोत्सों में भारत के लोगों ने अपने लोक्तंत्र को सौंसत के इस नए भवन का उपहार दिया है आज सुब्य ही सौंसत भवन परिशर में सर्व पंथ प्रार्षना हुई है मैं सभी देश वासियों को भारतिय लोक्तंत्र के इस स्वनिम ठ्षन की बहुत बहुत बढ़ाई देता हुए साथियों ये सिर्फ एक भवन नहीं है 140 करोड भारत वासियों की आकांचाओं और सपनों का प्रतिमिम्ब है ये विश्व को भारत के द्रड़ संकल्प का संदेश देता हमारे लोक्तंत्र का मंदीर है ये नया संसद्भवन योजना को यथार्थ से नीती को निर्मान से इच्छा शक्ति को क्रिया शक्ति से संकल्प को सिद्धी से जोड़ने वाली एहम कड़ी साबित होगा ये नया भवन हमारे स्वातंत्रता सेनानियों के सप्णों को साकार करने का माध्यम बनेगा ये नया भवन आत्म निर्वर भारत के सूर्यो दैका साक्षी बनेगा ये नया भवन विश्षीज भारत के संकल्पों की सिद्धी होते हुए देखेगा ये नया भवन नूतन और पुरातन के सह अस्तित्व का भी आदर्श है साथ्यो नए रास्तों पर चल कर ही नए प्रतिमान गड़े जाते हैं आज नया भारत नए लक्ष तै कर रहा है नए रास्ते गड़ रहा है नया जोश है नया उमंग है नया सफर है नई सोच है दिशा नहीं है द्रश्टी नहीं है संकल्प नया है विश्वास नया है और आज आज फिर एक बार पूरा विश्वा भारत को भारत के संकल्प की दड़ता को भारत वास्यों की प्रकरता को भारतिय जनशक्ति की जिजी विशा को आदर और उम्मीद के भाव से देख रहा है जब भारत आगे बढ़ता है तो विश्वा आगे बढ़ता है संसत का ये नया भवन भारत के विकास से विश्व के विकास का भी आहवान करेगा साथियों आज इस आइतिहासिक अउसर पर कुछ देर पहले संसत की इस नई इमारत में पवित्र सेंगोल की भी स्थापना हुई है महांट चोल साहराज्य में सेंगोल को कर्तव्य पत्का सेवा पत्का राष्ट्र पत्का प्रतीक माना जाता था राजा जी और आदिनम के संतों के मार दर्सन में यही सेंगोल सत्ता के हस्तान तरण का पतिक बना था तमिल नाडू से विशेश तोर पर आये हुए आदिनम के संत आज सुबह संसत भवन में हमें आशिरवाद देने उपस्तित हुए थे मैं उन्हें पुन स्रद्धापुरवक नमन करता हूं उनके ही मार दर्शन में लोक सभा में यह पवित्र सेंगोल स्थापित हुआ है पिछले दिनों मिडिया में इसके इतिहास से जुड़ी बहुत सारी जानकारी उजागर हुई है मैं इसके विस्तार में नहीं जाना चाहता हूं लेकिन मैं मानता हूं यह हमारा सोभाग्य है कि इस पवित्र सेंगोल को हम उसकी गरिमा लोटा सके है उसकी मान मर्यादा लोटा सके है जब भी इस संसद्धवन में कारवाई शुरू होगी इस एंगोल हम सभी को प्रेणा देता रहेगा साथियों भारत एक लोगतंत्री ग्रास्त्र ही नहीं बल्कि लोगतंत्र की जननी भी है मदर अब डेमोक्रेसी भी है भारत आच वैश्विक लोगतंत्र का भी बहुत बड़ा आधार है लोगतंत्र हमारे लिए सिर्फ एक व्यवस्ता नहीं एक संसकार है एक विचार है एक परंपरा है हमारे वेद हमें सभाओं और समित्यों के लोगतंत्री आधर सिखाते हैं महाभारत जैसे गरंतों में गणों और गणतंत्रों की ववस्ता का उलेक मिलता है हमने बैशाली जैसे गणतंत्रों को जी कर दिखाया है हमने भगवान बस्वेस्तवर के अनुपव मंटपा को अपना गवरो माना है तमिल नाडू में मिला नौसो इस्वी का सिला लेक आज भी हर किसी को हरान कर देता है हमारे लोग हमारा लोगतंत्र ही हमारी प्रेणा है हमारा संभीदान ही हमारा संकल्प है इस प्रेणा इस संकल्प की सबसे स्रेष्ट प्रतिनिती अगर कोई है तो यह हमारी सौंसद है और यह समसत देश की जिस सम्रिद्ध संस्कृति का प्रतिनिदित्व करती है उसका उद्गोश करती है शेते निपध्य मानस्य चराती चर्त भगह चरैवेती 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 कहने का ताथ पर यह जो रुख जाता है उसका भाग्य भी रुख जाता है लेकिन जो चलता रहता है उसी का भाग्य आगे वड़ता है बुलंद्यों को चुलता है और इसलिए चलते रहो चलते रहो गुलामे के बाद हमारे भारत ने बहुत कुछ खोकर अपनी नई यात्रा शुरू की थी वो यात्रा कितने ही उतार चड़ाओं से होते हुए कितनी ही चुनोतियों को पार करते हुए आजहादी के अमरितकाल में प्रवेश कर चुकी है आजहादी का ये अमरितकाल दिरासत को सहते हुए विकास के नए आयाम गड़ने का अमरितकाल है आजहादी का ये अमरितकाल देश को नई दिशा देने का अमरितकाल है आजहादी का ये अमरितकाल अनंत सपनों को असंख्या कांख्या को पूरा करने का अमरितकाल है इस अमरितकाल का अवान है मुक्त मात्र भूमी को नवीन पान चाहिए नवीन पर्व के लिए नवीन प्राण चाहिए मुक्त गीत हो रहा नवीन राग चाहिए नवीन पर्व के लिए नवीन प्राण चाहिए और इसलिए भारत के भविश्य को उज्वल बनाने वाली इस कार्यस्थली को भी उतना ही नवीन होना चाहिए आधुनिक होना चाहिए साथियों एक समय था है जब भारत दुनिया के सबसे समरद और बैभवशाली राष्ट्रों में गिना जाता था भारत के नगरों से लेकर महलों तक भारत के मंदिरों से लेकर मुर्तियों तक भारत का वास्तू भारत की विशेजग्यता का उद्गोश करता था सिंदू सब्यता के नगर नियोजन से लेकर मौर्य कानिन स्तब्ब और तुपों तक चोल शासकों के बनाएं भव्य मंदिरों से लेकर जलाशयों और बड़े बांधों तक भारत का कौशल विश्व भर्थ से आने वाली यात्रियों को हैरान कर देता था लेकिन सैकडो साल की गुलामी ने हम से हमारा एक गौरव छीन लिया एक ऐसा भी समय आ गया जब हम दूसरे देशों में हुए निर्मार को देखकर मुग्द होने लग गए 21 वी सदी का नया भारत बुलंद होसले से भरा हुआ भारत अब गुलामी की उस सोच को पीछे छोड़ रहा है आज भारत प्राचीन कला के उस गवरोशाली धारा को एक बार फीर अपनी तरफ मोड रहा है और संसत की ये नई इमारत इस प्रयास का जीवन्त प्रतीक बनी है आज नए संसत भावन को देखकर हर भारतिय गवरोव से भरा हुआ है इस भावन में विरासत भी है वास्त्व भी है इसमें कला भी है कौशल भी है इसमें संस्कृती भी है और संविधान के स्वर भी है आप देख रहे हैं कि लोग सभा का आंत्रिक हिस्सा यहां भी देखिए यहां भी देखिए राश्ट्य पच्छी मोर पराधारी थैं राज्य सभा का आंत्रिक हिस्सा राश्ट्य फूर कमल पराधारी थैं और संसत के प्रांगन में हमारा राश्ट्य व्रुक्ष बर्गद भी है हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों की जो विबितता है इस दये भवन ने उन सब को समाहित किया है इसमें राजस्थान से लाए गए गरिनाईट और बल्वा पत्थर लगाए गए यह जो लकडी का काम आप देख रहे हैं न वो महराश्टर से आई हैं यूपी में बदोही के कार्युगरों ने इसके लिए अपने हाथ से कालिनों को बूना है एक तरह से इस भवन के कण कण में हमें एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना के दर्शन हो साथियों संसत के पुराने भवन में सभी के लिए अपने कार्यों को पूरा करना कितना मुश्किल हो रहा था यह हम सभी जानते हैं टेकनोलोजी से जुड़ी समस्याएं थी बैठने की जगह से जुड़ी चुनवती थी इसलिए ही बीते डेड़ दो दसकों से यह चर्चा लगातार हो रही थी कि देश को एक नए संसद भवन की आवश्कता है और हमें ये भी देखना होगा कि आने वाले समय में सीटों की संख्या बढ़ेगी संसदों की संख्या बढ़ेगी वो लोग कहां बैठते हैं और इसलिए ये समय की मांग थी कि संसद की नई इमारत का निर्मान किया जाए और मुझे खुशी है कि भग्वे इमारत आधुनिक सुविधाओं से पूरी तरह लेशा है आप देख रहे हैं कि इस समय भी इस हॉल में सूरज का प्रकाश सीधे आ रहा है बिजली कम से कम खर्च हो हर तरब लेटेस्ट टेकनोलोजी वाले गैजेट्स हो इन सभी का इसमें पूरा ध्यान रखा गया साथियों आज सुबह ही मैं इस संसद भवन को बनाने वाले स्रमिकों के एक समू से मिला हूँ इस संसद भवन ने करीब साथ हजार साथ हजार स्रमिकों को रोजगार देने का भी काम किया उन्होंने इस नई इमारत के लिए अपना पसीना बाहाया है कि मुझे खुशी है कि इनके स्रम को समर्पित एक डिजिटल गैलेरी भी संसद में बनाई गई है कि और विश्व में साइड ये पहली बार हुआ होगा कि संसद के निर्मान में अब उनका योगदान भी अमर हो गया है कि साथियों कोई भी एक्सपर्ट कि अगर पिछले नौ वर्षों का आकलन करे तो पाएगा कि ये नौ साल भारत में नौ निर्मान के रहे हैं गरीब कल्यान के रहे आज हमें संसद की नई इमारत के निर्मान का गर्व है तो मुझे पिछले नौ साल में गरीबों के चार करोर घर बनने का भी संतोष है आज जब हम इस भव्य इमारत को देखकर अपना सर उचा कर रहे हैं तो मुझे पिछले नौ साल में बने ग्यारा करोड सोचालयों का भी संतोष है जिनोंने महिलाओं की गरीबा की रक्षा की उनका सर उचा कर दिया आज जब हम इस संसद भवन में सुविधाओं की बात कर रहे हैं तो मुझे संतोष है कि पिछले नौ साल में हमने गावों को जोड़ने के लिए चार लाग किलोमिटर से भी ज़्यादा सडकों का निर्मान किया आज जब हम इस इको फ्रेंडली इमारत को देखकर खुश है तो मुझे संतोष है कि हमने पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए पच्चास हजार से ज़्यादा अम्रुत सरोवरों का निर्मान किया है आज जब हम इस नए संसच भवन की लोग सभा और राज सभा को देखकर उत्सों मना रहे हैं तो मुझे संतोष है कि हमने देश में तीस हजार से ज़्यादा नए पंचायत भवन भी बनाए हैं यानि पंचायत भवन से लेकर संसच भवन तक हमारी निष्टा एक ही है हमारी प्रेणा एक रही देश का विकास देश के लोगों का विकास साथियों आपको ध्यान होगा पंद्रा अगस को लाल कीले से मैंने कहा था यही समय है सही समय है हर देश के इतिहास में ऐसा समय आता है जब देश की चेतना नए सिरे से जागरत होती है भारत में आजादी के 25 साल पहले 47 के पहले 25 साल दियात कीजिए आजादी के 25 साल पहले ऐसा ही समय आया था गांदी जी के असयोग अंदोलन ने पुरे देश को एक विश्वास से भर दिया था गांदी जी ने स्वराज के संकल्प से हर भारत मासी को जोड दिया था ये वो दोर था जब हर भारतिय आजादी के लिए जी जान से जुड गया था इसका नतीजा हमने 1947 में भारत की आजादी के तौर पर देखा आजादी का ये अमरित काल भी भारत के इतियास का ऐसा ही पड़ाव है आज से पतीस साल बाद भारत अपनी आजादी के सो वर्ष पूरे करेगा हमारे पास भी पचीस वर्ष का अमरित काल खंड है इन पचीस वर्षों में हमें मिलकर भारत को विक्षित राष्ट बनाना है लक्ष बड़ा है लक्ष कठीन भी है लेकिन हर देश्वासी को आज इसके लिए जी जान से जुटनाई है नए प्रण लेने है नए संकल्प लेने है नए गती पकड़नी है और इत्याद गवाँ है कि हम भारतियों का विश्वास सिर्फ भारत तक ही सिमित नहीं रहता हमारी आजाजी की लड़ाई ने दुनिया के बहुत सारे देशों में उस समय एक नई चेतना जागरित कर दी थी हमारी आजाजी की लड़ाई से भारत तो आजाज हुआ ही साथ ही कई देश आजाजी की राह पर चल पड़े भारत के विश्वास ने दूसरे देशों को दूसरे देशों के विश्वास को सहारा दिया था और इसलिए भारत जैसा विविद्धता से भरा देश इतनी बड़ी आबादी वाला देश इतनी सारी चुरोंतियों से लड़ने वाला देश जब एक विश्वास के साथ आगे बढ़ता है तो इससे दुनिया के अनेक देशों को प्रेरना भी मिलती है भारत की हर सफलता आने वाले दिनों में दुनिया के अलग-अलग भूभाग में अलग-अलग देशों की सफलता के रूप में प्रेरना का कारण बनने वाली है आज़ेदी भारत तेजी से गरीबी दूर करता है तो ये कई देशों को गरीबी से बाहर आने की प्रेरना भी देता है भारत का विक्सित होने का संकल्प कई और देशों का संबल बनेगा इसलिए भारत की जिम्बेदारी और बड़ी हो जाती है और साथियों सफलता की पहली शर्त सफलता की पहली शर्त सफल होने का विस्वास ही होती है यह नया संसद भावन इस विश्वास को नई बुलंदी देने वाला है यह विक्सित भारत के निर्मान में हम सभी के लिए नई प्रेरना बनेगा यह संसद भावन हर भारती के कर्तब यभाव को जागरित करेगा मुझे विश्वास है इस संसद में जो जन प्रतिनिती बैठेंगे वे नई प्रेरना के साथ लोग तंत्र को नई दिशा देने का प्रेयास करेंगे हमें नेशन फस की भावना से आगे बढ़ना होगा इदम राष्टाय इदम नमबाद हमें कर्तब्यपत को सर्वों पर ही रखना होगा कर्तब्यम एव कर्तब्यम और कर्तब्यम न कर्तब्यम हमें अपने व्यहवार चे उदाहन प्रस्तुत करना होगा यद यदा चरती स्रेष्ट तत देव इतरोजन हमें निरंतर खुद में सुधार करते रहना होगा हमें अपने नए रास्ते खुद बनाने होगे अप्पदीवो भववा हमें खुद को खपाना होगा तपाना होगा तपसों ही परम नास्ती तपसा बिंदते महतर हमें लोक कल्यान को ही अपना जीवन मंत्र बनाना होगा लोक हितम ममकरनेयम जब सौंसत के इस नए भवन में हम अपने दाईत्वों का इमानदारी से निर्वहन करेंगे तो देश वाज़ियों को भी नई प्रेणा मिलेगे साथियों दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र को यह नई संसत एक नई उर्जा और नई मजबूति पदान करेंगी हमारे स्थ्रमिकों ने अपने पसीने से इस संसत भवन को इतना भव्य बना दिया है अब हम सभी संसतों का दाइत्व है कि इसे अपने समर्पन से और ज़्यादा दिव्य बनाएंगे एक राष्ट के रुप में हम सभी एक सो चालीस करोर भारतियों का संकल्प ही इस नई संसत की प्राण प्रतिष्टा है यहां होने वाला हर निणए आने वाली सद्यों को सजाने समवारने वाला है यहां होने वाला हर निणए आने वाली पीडियों को ससक्त करने वाला होगा यहां होने वाला हर निणए भारत के उजविस भविश्य का आधार बनेगा गरीब दलीत पिछडा आदिवासी दिम्यां समाज के हर वंचित परिवार के ससक्त करन का वंचितों को वरियता का रास्ता यहीं से गुजरता है इस नए संसत भवन की हर इट हर दिवार इसका कान कान गरीब के कल्याण के लिए समर्पी था अगले पचीश वर्षों में संसत के इस नए भवन में बनने वाले नए कानून भारत को विक्सित भारत बनाएंगे इस संसत में बनने वाले कानून भारत को गरीबी से बहार निकालने में मदद करेंगे इस संसत में बनने वाले कानून देश की युवाओं के लिए महलाओं के लिए नए अवसरों का निर्मान करेंगे मुझे विश्वास है संसत का ये नया भवन नए भारत के स्रजन का आधार बनेगा एक सम्रुद्य ससक्त और विक्सित भारत निती नयाय सत्य मर्यादा और कर्तव्य पत्पर और ससक्त होकर चलने वाला भारत मैं समस्त भारत वास्यों को नए संसत भवन की फिर से बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं धन्यवाद धन्यवाद